नमस्कार, inkhabar में आपका स्वागत है। ram mandir उद्घाटन का न्योता ठुकराने के बाद कांग्रेस में रार थम नहीं रही है। सबसे पहले प्रमोद कृष्णम आगे आए, उसके बाद गुजरात के पूर्व अध्यक्ष अर्जुन मोढवाडिया और अब कांग्रेस के दिग्गज नेता दिग्गी राजा के छोटे भाई लक्ष्मण सिंह ने आवाज़ बुलंद की है और यहाँ तक कि उन्होंने अपने बड़े भाई दिग्विजय सिंह को ठहरा दिया है सबसे बड़ा ज्ञानी और कांग्रेस को लिया है आड़े हाथ। सुनिए क्या हुई दोनों भाइयों में बात।
जितने भी राजनीतिक दल हैं जो जिनको निमंत्रण गया है, केवल कांग्रेस पार्टी नहीं, Shiv Sena, RJD, JDU, TMC, CPI, CPM, जितने उनके पास गया है, कौन जा रहा है?
जब राजीव गांधी जी ने वहाँ ताला खुलवाया था तो आप, आप कौन हैं मना करने वाले? दिग्विजय सिंह जी बहुत ज्ञानी महापुरुष, बहुत ज्यादा मुझसे जानकार हैं, मैं, मैं उनके बारे में कुछ नहीं कह सकता।
आपको क्या लगता है जाना चाहिए?
बिल्कुल जाना चाहिए, सबको जाना चाहिए। हम लोग जाएँगे, बार बार जाएँगे, हर साल जाएँगे। हमारी पूरी आस्था भगवान राम में है और रहेगी। अब पुनर्-, पुनर्विचार करें ना करें, बयान बदले ना बदले, जो नुकसान होना था हो चुका है और चुनाव में दिख जाएगा।
पुनर्विचार करना चाहिए हाईकमान।
जी हाँ, दिग्विजय सिंह कह रहे हैं कि वहाँ जाने में कोई हर्ज नहीं है, लेकिन हमारे सहयोगी तो जा ही नहीं रहे हैं, चाहे सीपीआई हो, सीपीआई एम हो, टीएमसी हो, और कोई वहाँ जा नहीं रहा है। लक्ष्मण सिंह उसका जवाब दे रहे हैं कि कांग्रेस को जो नुकसान होना था हो चुका। तत्कालीन मुख्यमंत्री वीर बहादुर सिंह ने ताला खुलवाया, मंदिर के लिए जमीन देने की बात की थी, उनका, उनका असमय निधन हो गया, राजीव गांधी जी रहे नहीं। कांग्रेस ने ताला खुलवाने से लेकर के शिलान्यास तक मंदिर में इन्वॉल्व रही है, फिर क्यों नहीं जाएँगे? ये बात ठीक है कि जिन्होंने आंदोलन किया, इतना संघर्ष किया, वही तो फैसला लेंगे। अब लक्ष्मण सिंह के बाद रार और बढ़ने वाली है। पहली बार ऐसा नहीं है कि लक्ष्मण सिंह ने अपने बड़े भाई या कांग्रेस के खिलाफ बोला, वो अपनी आवाज़ बुलंद करते रहते हैं, अपने हिसाब से बोलते रहते हैं। यहाँ तक कि सिंधिया को लेकर के भी उन्होंने बहुत बड़ी बात कह दी थी कि उनकी कमी बहुत खलती है। लक्ष्मण सिंह दिग्विजय सिंह से भी कई बार ज़्यादा बेबाक बोल जाते हैं। दरअसल कांग्रेस की क्या दिक्कत है कि वो अनिर्णय की स्थिति में है। एक तरफ साउथ लॉबी है, दूसरी तरफ सहयोगी दल इंडी गठबंधन के, और तीसरी तरफ उसे लग रहा है कि बीजेपी आरएसएस के आक्रामक हिंदुत्व के आगे उसका सॉफ्ट हिंदुत्व का रास्ता कहीं ठहर नहीं रहा है। अभी पाँच राज्यों में जो चुनाव हुए थे उसमें हिंदी पट्टी के तीन राज्य मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ में कांग्रेस साफ हो गई। उसे पक्की उम्मीद थी कि छत्तीसगढ़ में उसकी सरकार बनेगी। इसके लिए वहां के मुख्यमंत्री रहे भूपेश बघेल ने सॉफ्ट हिंदुत्व का रास्ता अख्तियार किया। ठीक इसी तरीके से मध्य प्रदेश में सरकार बनाने का राहुल गांधी ने दावा किया था। कमलनाथ ने बाबा बागेश्वर के कथा कराई, उनसे मिले, जी हुजूरी की, और यहाँ तक कह दिया कि हिंदू, भारत तो हिंदू राष्ट्र है ही, इसमें घोषित करने की क्या बात है। लेकिन उनका ये बयान और कांग्रेस का सॉफ्ट हिंदुत्व इन तीनों राज्यों में काम नहीं आया, क्योंकि बीजेपी का प्रखर हिंदुवाद सॉफ्ट हिंदुत्व पे भारी पड़ गया। तो कांग्रेस ये सोच रही है कि उत्तर भारत में बीजेपी के आगे इस मुद्दे को लेकर के टिकना मुश्किल है, फिर 20% मुस्लिमों को क्यों नाराज करें, अपने सहयोगियों को क्या नाराज करें। लेकिन कांग्रेस ये भूल रही है कि बीजेपी का मुकाबला उसी के अंदाज में करना होगा। लक्ष्मण सिंह ने यहाँ तक कह दिया है कि कौन है सलाहकार जो ऐसी सलाह दे रहा है, आपने न्योता क्यों अस्वीकार किया, आपको जाना चाहिए। अब देखते हैं कि लक्ष्मण सिंह के बाद अब आगे और कौन नेता आता है, लेकिन कांग्रेस में इस पर मंथन हो रहा है और इन आवाज़ों के आने के बाद ही सुप्रि-, सुप्रिया श्रीनेत जो है इनकी प्रवक्ता, वो कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और साफ-साफ कहा था कि ayodhya जाने से मना कौन कर रहा है। कांग्रेस ने कहाँ कहा कि हम ayodhya नहीं जाएंगे, बस 22 जनवरी को नहीं जाएंगे। और यूपी कांग्रेस के नेता तो 15 जनवरी को ही जा रहे हैं, यानी कि उन्हें सफाई पेश करनी पड़ी क्योंकि इन्हें राम विरोधी बताया जा रहा है और कांग्रेस ये बात समझने में चूक कर गई। अब देखते हैं कि आगे आगे होता है क्या। रहिए ना बेखबर, देखते रहिए inkhabar. Thank you.